हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11master। तो अभी हम बात करने वाले हैं ECS T10 में होने वाले आज के तीसरे मुकाबले की। रॉयल टाइगर और कोबरा क्रिकेट क्लब के बीच में मुकाबला होने वाला है। रॉयल टाइगर एक मुकाबला खेल चुके हैं, कोबरा क्रिकेट क्लब अभी तक एक भी मुकाबला नहीं खेले हैं। इंडियन टाइमिंग के हिसाब से 4:15 पर आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। जीबी ओवल में आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। पिच आप देख चुके हैं, ज़्यादा आपको आ, करीब करीब 100 के करीब रन बनते हुए दिख जाएंगे। ऑन एन एवरेज जो यहाँ पर रन बनते हैं, नॉर्मली भी जो बनते हैं वो 80-90 करीब आपको बनते हुए दिखेंगे। पहले मुकाबले में भी आपने यही देखा। वेदर की अगर आप बात करो, बिल्कुल क्लियर स्काई है, कोई भी चांस नहीं है रेन के। अब अगर आप कोबरा क्रिकेट क्लब की बात करो तो विकेट कीपिंग सेक्शन में सत्यदीप हैं, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 35 मुकाबले 396 रन, हाईएस्ट स्कोर 51, एवरेज 16, स्ट्राइक रेट 176, 50 एक बार करा है, ओवर 10 विकेट 3, बॉलिंग नहीं करवाएगा, बैटिंग के ऊपर ही फोकस करो इसकी। उसके बाद अगर आप अमित नैन की बात करो, right hand batsman, right arm fast bowler, 2 मुकाबले 2 रन। फिर बैटिंग सेक्शन में अनुज कुमार आपके पास है, right hand batsman, right arm slow bowler, 13 मुकाबले 161 रन, हाईएस्ट स्कोर 55, एवरेज 14, स्ट्राइक रेट अगर आप देखो 142, 50 दो बार, जीरो दो, जीरो पर दो बार आउट हुआ है, ओवर 2 विकेट 0। अनुज के अगर आप ओवरऑल stats देखोगे तो बहुत बढ़िया है, उसकी 20 की एवरेज है अनुज की। तो अगर आपको पिक करना है तो आप अनुज पिक कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इमरान सिद्दीकी की अगर आप बात करो, राइट हैंड बैट्समैन, 3 मुकाबले रन 16, हाईएस्ट स्कोर 8, एवरेज 5 और स्ट्राइक रेट अगर आप देखो 53। Mohammad Subhan right hand batsman, off spin bowler, 9 मुकाबले 41 रन, हाईएस्ट स्कोर 15, एवरेज 10, स्ट्राइक रेट 113, ओवर 3 विकेट 1। परफॉर्मेंस सुबान की टी टेन में इतनी बढ़िया नहीं है, बट अगर आप ओवरऑल stats देखोगे तो सुबान की बॉलिंग बहुत ज़्यादा बढ़िया रही है। उसके बाद शकीर उल्ला की अगर आप बात करो, राइट हैंड बैट्समैन, 2 मुकाबले 24 रन, हाईएस्ट स्कोर 18, एवरेज 12, स्ट्राइक रेट अगर आप देखो 82। Usama Mohammad right hand batsman, right arm fast bowler, 18 मुकाबले 180 रन, हाईएस्ट स्कोर 34, एवरेज 10, स्ट्राइक रेट 130 दो बार कर रहे हैं, ओवर 23 विकेट 10, 3 विकेट हॉल एक बार। टी टेन में अगर आप देखो 11 मुकाबले 62 रन, एवरेज अगर आप देखो 7, स्ट्राइक रेट 137, ओवर 3 विकेट 2। हर्षित शर्मा राइट हैंड बैट्समैन, एक मुकाबला रन 16, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है, बट ये ना टी ट्वेंटी की परफॉर्मेंस है, टी टेन की नहीं है, बस इतना ध्यान रखना। ऑलराउंडिंग सेक्शन में शेख रशीद बिन आपके पास है, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 28 मुकाबले 639 run, highest score 92, average 23, strike rate 139, over 71, wicket 30 और 3 विकेट हॉल दो बार। टी टेन में अगर आप देखो 18 मुकाबले रन 545, हाईएस्ट स्कोर 62, एवरेज 38, ओवर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर 27, विकेट 19, 3 विकेट हॉल दो बार। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है टी टेन में, आराम से ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को। फिर उसके बाद अगर आप देखो मोहम्मद बुरैन आपके पास है, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 17 मुकाबले 137 रन, हाईएस्ट स्कोर 41 का है, एवरेज अगर आप देखोगे तो यहाँ पर 10 की है, स्ट्राइक रेट 110, ओवर अगर आप देखो 27, तीन विकेट हॉल एक बार, सात विकेट चटकाई हैं। सात मुकाबले टी टेन में खेले हैं, अगर आप देखो छः ओवर करवाए, विकेट पाँच, परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं रही है, ड्रॉप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Sanjay Kumar right hand batsman, right arm medium fast bowler, छियालीस मुकाबले eight thirty two run, highest score अगर आप देखो तो यहाँ पर अस्सी का है, एवरेज अगर आप देखो twenty three, strike rate one thirty one, सौ ओवर करवाए, इकतीस विकेट चटकाई हैं, चौबीस मुकाबले खेले हैं टी टेन में, दो सौ नौ run, highest score fifty two, average अगर आप देखो फोर्टीन की है, ओवर अगर आप देखो 24, विकेट अगर आप देखो 10 और तीन विकेट हॉल दो बार, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। संजय कुमार आप ट्राई कर सकते हो, बट थोड़ा सा रिस्क रहेगा क्योंकि अगर आप देखो दो मुकाबलों में तीन तीन विकेट लाकर देकर गया है और बचे हुए जो चार विकेट हैं वो आपको लाकर देकर गया है बचे हुए मुकाबलों में, तो थोड़ा सा रिस्क रहने वाला है संजय कुमार के साथ, बस इतना ध्यान रखना। एडविन की अगर आप बात करो, left hand batsman, so left arm orthodox bowler, तीन मुकाबले बयालीस रन, हाईएस्ट स्कोर तैंतीस, एवरेज चौदह, ओवर छः, विकेट पाँच, तीन विकेट हॉल एक बार। उसके शायरा भट्ट की राइट बात करो, right hand batsman, right arm fast bowler, तीन मुकाबले अठारह रन, ओवर ग्यारह, विकेट छः, परफॉर्मेंस बढ़िया रही है। Ravi Kumar Yadav right hand batsman, left arm medium fast bowler, नौ मुकाबले forty one run, highest score चौदह, एवरेज अगर आप देखोगे तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पाँच किया, ओवर दो विकेट एक। Hafizullah right hand batsman, right arm slow bowler, इक्कीस मुकाबले two ninety eight run, highest score fifty eight का, एवरेज twenty seven, strike rate एक सौ चौदह, ओवर अगर आप देखो सत्तर, विकेट बाईस, तीन विकेट हॉल दो बार। टी टेन में छः मुकाबले खेले हैं, twenty seven run, highest score twenty one, zero पर दो बार आउट हुआ, ओवर ग्यारह, विकेट पाँच, परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे तो ठीक ठाक रही है हफीजुल्ला की, ट्राई कर सकते हो। Bhavani Prasad right hand batsman, off spin bowler, छत्तीस मुकाबले, रन छः, ओवर अगर आप देखो एक सौ चार, विकेट फोर्टी थ्री, तीन विकेट हॉल सात बार। अगर आप टी टेन की बात करो इक्कीस मुकाबले अट्ठारह विकेट चटका रखे हैं और तीन विकेट हॉल दो बार। Ashutosh Mathur right hand batsman, left arm medium fast bowler, forty one मुकाबले, रन अगर आप देखो one fifty four, highest score thirty five, average बारह, स्ट्राइक रेट एक सौ ग्यारह, ओवर one thirty five, wicket fifty one, तीन विकेट हॉल छः बार, पाँच विकेट हॉल एक बार। टी टेन में सत्रह मुकाबले, ओवर अट्ठाईस, विकेट ग्यारह। ऋतुराज सावान की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm medium fast bowler, तेरह मुकाबले, ओवर अगर आप देखो तो तेरह, विकेट नौ, तीन विकेट हॉल एक बार। Vishnu Vasudev right hand batsman, right arm medium fast bowler, thirty seven मुकाबले, रन अगर आप देखो चार सौ सत्तर, हाईएस्ट स्कोर अगर आप देखोगे फोर्टी एट का, एवरेज सत्रह, ओवर फोर्टी फाइव, विकेट बाईस, तीन विकेट हॉल दो बार। टी टेन की अगर आप बात करो चौबीस मुकाबले, हाईएस्ट स्कोर उन्नीस का है, ओवर सोलह करवाए हैं, विकेट सात चटकाई हैं। उसके बाद अगर आप अदीबुद्दीन की बात करो, एक मुकाबला दो ओवर दो विकेट। उसके बाद अगर आप अरुण की बात करो, right hand batsman, left arm fast bowler, T ten में सात मुकाबले खेले हैं, चार विकेट चटकाई हैं, नॉर्मली थर्टी एट विकेट चटका रखे हैं पूरे करियर में। अमल जैकब उन्नीस मुकाबले अट्ठारह wicket, but T twenty T ten की बात करो दो मुकाबले एक ही विकेट चटकाई है। रॉयल टाइगर अपना पहला मुकाबला खेल कर आए हैं, जसीन खान ने ओपन करा, तेरह ओवर करवाए और तेरह रन करे हैं और अगर आप देखो तो एक विकेट चटकाई है। परफॉर्मेंस ठीक ठाक रही है, आराम से ट्राई कर सकते हो, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अभी भी ज़्यादा है।
खबीदार दिलबार, जैसे मैंने आपको बताया था, ये प्लेयर रिस्की है। इसने 2023 में रन्स तो करे हैं, बट हर एक मुकाबले में नहीं करे हैं, बस इतना ध्यान रखो। और पहले मुकाबले में जीरो पर आउट हुआ है ये player. Stan Ahuja, right hand batsman, right arm slow bowler, 43 run की पारी, बहुत बढ़िया फॉर्म में चल रहा है अभी के लिए इस साल, और 43 आपको आज के मुकाबले में भी कर कर देकर गया है। फिर उसके बाद अगर आप देखो अभितेश परिहार आपके पास है, सात रन करे और दो ओवर करवाए, विकेटलेस रहा है ये प्लेयर, बट आपको स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवा कर देकर जा रहा है, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। दर्शन की अगर आप बात करो, नौ रन की पारी आपको इससे देखने को मिली है। Abhishek right hand batsman, right arm fast bowler, दो मुकाबले दो ओवर करवाए, दो विकेट चटकाई, आठ रन की पारी आपको देखने को मिली, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वकार मोहम्मद बॉलिंग नहीं करवा रहा है ये प्लेयर और इसने करवाई भी नहीं है पहले मुकाबले में, इतना ध्यान रखो कि थोड़ा सा ज़्यादा अब ये रिस्की हो जाएगा अगर आप इसको पिक करना चाहते हो। ग्रैंड लीग में पिक करना, स्मॉल लीग में नहीं। अब्दुल मनन ने कैच करा है, बॉलिंग नहीं करवाई है। उसके बाद मोहम्मद सिकलान की अगर आप बात करो, एक ओवर करवाया, विकेटलेस रहा है। ऐसे ही साई गौतम एक ओवर करवाया, विकेटलेस रहा है। अब अब्दुल मनन क्या बॉलिंग करवाएगा, क्या वकार बॉलिंग करवाएगा, इतना कुछ पक्का नहीं है, क्योंकि इन दोनों प्लेयर्स ने पहले पहले मुकाबले में बॉलिंग नहीं करवाई है, बट मोहम्मद सिकलान ने करवाई है, तो आप इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एस आहूजा एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, यहाँ पर अगर आप देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में और कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है नहीं। बैटिंग सेक्शन की अगर आप बात करो, ए कुमार को अभी के लिए पिक कर रखा है और दूसरा प्लेयर जो है वो एम सोबान को पिक कर रखा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे कि आर ओ टी के मतलब रॉयल टाइगर्स के कोई प्लेयर हों जिनको हम पिक कर सकते हैं, वो कोई प्लेयर है नहीं। यहाँ पर के दिलदार था, इतना बढ़िया परफॉर्म करा नहीं। दर्शन का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा, उसने भी इतना ज़्यादा कुछ खास परफॉर्म करा नहीं है। जेड खान, फिर उसके बाद ए खतरपाल, ए प्रकाश, एस रशीक और पांचवा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एस कुमार के साथ साथ एच उल्ला को पिक कर रखा है। देखते हैं सीओबी के कौन से प्लेयर्स आते हैं, क्योंकि यहाँ पर एस बट का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो। यहाँ पर एम बुरान का एक ऑप्शन रहेगा अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो। अब अगर आप बॉलिंग सेक्शन की बात करो, अब्दुल मनन को अभी के लिए मैंने पिक कर रखा है बी प्रकाश के साथ। अब्दुल को आप ड्रॉप कर सकते हो, अब्दुल की जगह ज़्यादा सेफ जो रहेगा वो रहेगा एम सीकलियान का ऑप्शन, और मैं अभी के लिए एम सीकलियान के साथ ही जा रहा हूँ। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर आप बात करो, अभी के लिए सेफ यहाँ पर जेड खान और एस रशीक को पिक कर रखा है। रिस्की आपके पास खतरपाल रहेगा, ए प्रकाश रहेगा, उसके साथ साथ एस आहूजा का एक ऑप्शन रहेगा जिसने पिछले मुकाबले में 43 रन की पारी खेली है। और अगर आप यहाँ पर बात करो सीओबी के प्लेयर्स, तो एस कुमार का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा, बहुत बढ़िया प्लेयर है, और ए कुमार का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा, इसने भी बैटिंग में बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है। इन दोनों में से कोई एक प्लेयर ले लेना जो आपको ज़्यादा बढ़िया लगे। मेरे हिसाब से एम सोबान ज़्यादा बढ़िया है as compare to A Kumar. Update आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेगी आपके लिए इस चैनल पर।